हल्लो दोस्तो आप सबका न्यो गोर्मेंट जोप चनल में सवागत चली उड़ो को शुकरते इस उड़ो में हम SSC JD की जो वेकंसी यहाँ पर इनक्रेज हुई है वो कितनी हुई है और यहाँ पर SSC JD में कितने कैंडिडेट ने फॉर्म फिलप किये थे और कितनी कैंडिडेट ने एक्जाम दिया सब कुछ जो आपको SSC JD के बारे में जानना चाहिए और सब कुछ officially update कर दिया गया है तो चले देख लेते देखे यहाँ पर हम SSC की official site पे है आप जैसी यहाँ पर नीचे scroll down करेंगे तो आपको यहाँ पर एक notice दिखाई देगा वीडियो को लास्त तक दिखते रहे तभी आपको पर वीडियो समझाएगा यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है SSC JD का जो notification है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और जैसे डाउनलोड हो जाएगा तो इस तरह कुछ आपकी सामने खुल कर आ जाएगा देखिए यहाँ पर important update दिया हुआ है जो कि आपके लिए बहुत ही important है यह notice तो देखिए यहाँ पर पढ़के बताता हूँ the candidate the stop selection commission has successfully conducted the constable exam CAPF NIA SSF rifleman जो कि आपका 2018 का exam यहाँ पर successfully conduct कराया गया है 11-2 से 11-3 लगबग यहाँ पर 18 days मतलब 18 days जो आपका exam में successfully conduct हो गया है और यहाँ पर आप नीचे जैसे scroll down करेंगे तो यहाँ पर आपके समने कुछ आपके लिए बहुत ही important जो है वह यहाँ पर details दी हुई है देखिए आपकी जो total vacancy थी यहाँ पर अभी जो बढ़कर आई हुई है 58,373 मतलब लगबग जो आपकी 3-3,500 vacancy यहाँ पर increase हुई है और यहाँ पर और भी फिलाल जो है vacancy बढ़ने वाली है तो इसके लिए चैनल को अभी से subscribe कर दें ताकि आपको पलपल की update मिलती रहे SSC JD के बारे में तो अभी से जो चैनल है वो subscribe कर दें और वीडियो कर अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजे अगर बात करें यहाँ पर हम total registration candidate की तो देखिए 52,20,335 यहाँ पर total जो है यहाँ पर जो आपकी registration हो करे गए थे अगर बात करें हम यहाँ पर candidate अपेर की तो देखिए 30,000,000 candidate ने यहाँ पर जो है आपका exam दिया है और उसी तरह अगर बात करें तो लिखिए यहाँ पर जो आपकी overall percentage attendance थी यहाँ पर देख सकते हैं 58.26% ही candidate ने यहाँ पर exam जो है वो दिया है और यहाँ पर जो 100% candidate ने form fill up करे गए थे उसमें से लगबग जो है 58% ही candidate ने यहाँ पर exam जो है ओटेम्ट करा गया है और यहाँ पर number of shift की बात करें तो 54 shift यहाँ पर हो गई है per shift 3 day मतलब 3 shift per day यहाँ पर ली गई है और अगर बात करें हम यहाँ पर number of examination venue तो देख सकते हैं 279 यहाँ पर 97 यहाँ पर दी हुई है और अगर बात करें हम यहाँ आपके examination total city की तो 125 और जो आपके state है वो 31 state में जो है यह exam conduct कराया गया अगर बात करें हम आपकी result की date की तो देखिए यहाँ पर साब तरीके से यहाँ इन्हों ने जो है वो दिया हुआ है कि आपका 31.5.2019 को जो है आपका यहाँ पर result जारी कर दिया जाएगा वीडियो गर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अन्दोस्तों के साथ शेर कीजिए चले मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए बाई